प्रदेश के वित्त मंत्री ओपी चौधरी ने कहा है कि राज्य सरकार ईमानदारी से टैक्स जमा करने वालों को हर तरह से प्रोत्साहित कर रही है। जीएसटी के मामले में भी सरकार की यही रणनीति है। उन्होंने कहा कि विभिन्न विभागों में सामानों की जो भी आपूर्ति की जाती है, उसमें संबंधित फर्म को जीएसटी का भुगतान अनिवार्य रूप से करना चाहिए। वित्त मंत्री ने कहा कि टैक्स से प्राप्त धनराशि का अधिकांश हिस्सा प्रदेश के विकास कार्यों में खर्च किया जाता है।
भारतीय जनता पार्टी का जो परिवार है वो किस तरह से बढ़ा है, इसे पूरे देश ही नहीं दुनिया ने देखा है। उन्नीस सौ चौरासी पे दो जो पार्टी दो लोकसभा सीटों पर थी, 2019 में वही पार्टी 300 से अधिक सीटों के साथ देश को पूर्ण बहुमत की सरकार नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में दे पाने में सफल हुई है। आज 18 करोड़ से अधिक सदस्यों की पार्टी बनकर दुनिया के किसी भी लोकतंत्र में सबसे बड़ी पार्टी होने का, राजनीतिक दल होने का दर्जा भारतीय जनता पार्टी को आज दुनिया में प्राप्त है। पूरे नो बीजेपी, बीजेपी को जानिए, एक मिशन चल रहा है जिसके तहत दुनिया भर के लोग आज बीजेपी कार्यालय, राष्ट्रीय कार्यालय, प्रदेश कार्यालय आते हैं और विदेश से आकर के इस राजनीतिक पार्टी के कार्य प्रणाली को, पद्धति को, अनुशासन को, वैल्यूज़ को, मूल्यों को देखते हैं।
वित्त मंत्री ने कहा कि हाल ही के विधानसभा चुनाव में प्रदेश की जनता ने अलग से भाजपा को सरकार बनाने का मौका दिया है। उन्होंने कहा कि इस समय लोकसभा चुनाव में भी भाजपा को अच्छी सफलता मिलने की उम्मीद है। उन्होंने कांग्रेस के आरोप के जवाब में कहा कि प्रदेश की जनता ने कांग्रेस को पूरी तरह से नकार दिया है, इसलिए कांग्रेस के नेता अब आधारहीन आरोप लगाकर अपनी राजनीति को बचाने में लगे हुए हैं।